सो डियर स्टूडेंट्स, मैं आज आपके सामने लेकर आया हूँ set number two political science का। आप लोगों ने बहुत अच्छे कमेंट किए कि सर जल्दी से सेट टू लेकर आइए, तो मैं सेट टू लेकर आया हूँ। इसी तरह से हमारी टीम ने आप लोगों के लिए छह सेट तैयार किए हैं। अगर आप लोग चाहते हैं सर छह सेट हम लोग को जल्दी जल्दी दिखाइए, तो आप लोग एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ आप लोग ऑब्जेक्टिव के साथ साथ अगर सब्जेक्टिव भी करना चाहते हैं तो ये भी आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ मेरे दोस्तों, जो भी कैंडिडेट अभी तक Missile Classes App को प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं किए हैं वो जल्दी से प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा। और डाउनलोड करने के बाद जो आपका आर्ट्स का फाउंडेशन कोर्स है उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को फाइनल एग्जाम के अकॉर्डिंग सेलेक्टेड क्वेश्चन की तैयारी कराई जा रही है। सुबह और शाम दोनों टाइम पे यहाँ पे ऑनलाइन क्लास चलती है, तो लेट ना करें, जाएं इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए और आनंद लीजिए ऑनलाइन क्लास का और प्राप्त कीजिए कम से कम पैसा में बेटर बेटर शिक्षा। ठीक है, तो लेट ना करें, कोई भी दिक्कत होगी तो ये नंबर स्क्रॉल हो रही है, इस नंबर के माध्यम से आप लोग हमारी टीम के साथ जुड़ सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम होगी वो बताइएगा, व्हाट्सएप पे हमारी टीम आपको कोऑपरेट करेगी। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है हम लोगों का कि अमेरिका वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला कब हुआ था, यानी जब अमेरिका का वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है ना, इसमें हम लोगों का हमला कब हुई थी। तो देखिए ये जो हम लोग का वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है, इसका कभी कभी ना आपके एग्जाम पे तीन मार्क्स का शॉर्ट आंसर राइटिंग लिखने के लिए आते हैं। साथ ही साथ ये जो हमारा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है ना भाई, इसको हम लोग दूसरा नाम से भी जानते हैं। क्या जानते हैं? नौ बटे ग्यारह के नाम से भी हम लोग जानते हैं। ग्यारह मतलब ग्यारह तारीख था और नौ मतलब नौवां महीना था, यानी सितंबर का महीना था, 2001 का दिन था। ठीक है, तो इस तरह से मैं बोल सकता हूं सर ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगी, बी हमारा सही उत्तर हो जाएगी। चलिए सर अगला क्वेश्चन पे आगाज करते हैं मेरे शेर शेरनियों। क्वेश्चन नंबर टू है सर, बराक ओबामा किस देश का राष्ट्रपति थे? है नहीं थे, तो बताएंगे सर बराक ओबामा जो था ना वो अमेरिका का एक राष्ट्रपति थे। कहाँ के राष्ट्रपति थे? अमेरिका। और बराक ओबामा एक ऐसे राष्ट्रपति थे जो एक बार राष्ट्रपति बनने के बाद भी वो दोबारा राष्ट्रपति के पद पर थे, क्योंकि अमेरिका में नियम है कि एक बार जो कोई भी कैंडिडेट अगर राष्ट्रपति बन जाते हैं तो दोबारा आप नहीं बन सकते हैं। लेकिन वहां पे जो बराक ओबामा थे वो इतने अच्छे काम किए थे कि उनको दोबारा फिर से बनाया गया था। इसको भी आप लोग याद रखिएगा। आते हैं सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे कि इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण पर आक्रमण कर अपने कब्जे में कर लेने की घटना कब हुई थी? याद रखिएगा मेरे दोस्तों, ये जो हम लोग प्रथम खाड़ी युद्ध, द्वितीय खाड़ी युद्ध पढ़ते हैं ना, नहीं पढ़ते हैं भाई, बताइए तो हंस रहे हैं आप, हंसो मत। जो प्रथम खाड़ी युद्ध द्वितीय खाड़ी युद्ध पढ़ते हैं ना, तो प्रथम खाड़ी युद्ध के नाम से इसी को कहा जाता है। इराक और कुवैत पर आक्रमण और जो हुई थी ना, वो हुआ था मेरे दोस्तों 1990। और इसमें खतरनाक व्यक्ति था भाई सद्दाम हुसैन, जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया था। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हमारा सही उत्तर हो जाएगी। और खाड़ी युद्ध कब प्रारंभ हुआ था? जो खाड़ी युद्ध है भाई वो प्रारंभ कब होती है? जो खाड़ा खाड़ी युद्ध है ना वो सत्रह तारीख को स्टार्ट होती है, यानी सत्रह जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को। ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगी, ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
आते हैं सर अगला क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फाइव में कि खाड़ी युद्ध के समय इराक के राष्ट्रपति कौन थे? जब खाड़ी युद्ध हुई थी सत्रह तारीख को और मेरे दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे में, उस समय जो इराक के राष्ट्रपति थे वो कौन थे? तो बताएँगे सर सद्दाम हुसैन। और सद्दाम हुसैन बहुत ही खतरनाक व्यक्ति था मेरे दोस्तों, और इसको जब मारने के लिए गया था ना अमेरिका वाले, तो लगभग मेरे दोस्तों तेरह से चौदह दिन वहाँ पे हेलीकॉप्टर घूम रहे थे इनको मारने के लिए। कहाँ पे? फ्लाइट के ऊपर में। इसका स्टोरी बहुत रोचक है, अगर हम लोग समय मिले कभी तो देखिएगा जरूर, ठीक है। चलिए सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं सर, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म क्या है भाई? जो ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म है ना, वो है कि संयुक्त राष्ट्र संघ, याद रखिएगा संयुक्त राष्ट्र संघ किसे बोलते हैं मेरे दोस्तों? यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। पूरा ध्यान से सुनिएगा, वीडियो को स्किप करके देखेंगे ना तो इसी तरह से स्किप करके ही आपका कॉपी चेक किया जाएगा फाइनल एग्जाम में, इसलिए चुपचाप से सुनिए जो बता रहा हूं। याद रखिएगा संयुक्त राष्ट्र संघ का मतलब UNO, United Nation of Organisation, इसकी स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945 को, ठीक है। 1945 में जब इसमें इसकी स्थापना होती है तो इसमें स्थापना पना के समय इसमें देशों की संख्या जो थी ना मेरे भाई, याद रखिएगा देशों की संख्या थी कितना, 51। सारा चीज देखिएगा एक एक करके। वर्तमान में अगर मैं पूछूँगा कि वर्तमान में, वर्तमान में कितना देश शामिल, तो बताएँगे 193, ठीक है। एक एक क्वेश्चन को नोट डाउन कीजिएगा। अगर आपसे पूछा जाएगा कि यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है, तो बताएँगे सर न्यू यॉर्क में इसका मुख्यालय कहाँ पे, न्यूयॉर्क में है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि न्यूयॉर्क कौन सा द्वीप में स्थित है, मैनहट्टन द्वीप में, ठीक है। कौन सा नदी के किनारे स्थित है, हडसन नदी के किनारे। सारा क्वेश्चन को एक एक करके ध्यान से सुनिए, ठीक है। चलिए रील्स की तरह मत देखिए, स्किप किए किए, अच्छी तरह से देखिए, मार्क्स लाइए अच्छा, ठीक है ना। माँ बाप वेट कर रहे हैं आप लोगों का कि मेरा बेटा कितना अच्छा मार्क्स लाए, अपेक्षा कर रही है, और उसी को हम लोग अगर बर्बाद कर देंगे तो फिर रोना पड़ेगा मेरे दोस्तों। हमारे पास भी वैसा ही समय थी जैसे आपके पास थी, इसलिए मेरे दोस्तों बार बार कह रहा हूँ कि हमारे से जो साथ, हमारे साथ जो घटना घटी है वैसा आप लोग दोबारा घटना ना घटाएँ, इसलिए हमेशा मैं आप लोगों का राइट डायरेक्शन देने की कोशिश करता हूँ। तो याद रखिएगा मेरे दोस्तों, यूएनओ का स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945 को। क्वेश्चन आता है क्या भारत यूएनओ का सदस्य देश है? बोलिएगा हाँ। कब बना था? तो बताएँगे सर जब इसकी स्थापना हुई थी उसी समय, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा थोड़ा सा बताइए यूएनओ का अंग कितना है, तो बताएँगे सर यूएनओ का छह अंग होती है। कितना अंग होता है? छह अंग होता है, ठीक है। चलिए सर, तो इसका राइट आंसर होगा संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा इराक पर सैन्य कार्रवाई की अनुमति। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी? इराक पर जो हमारे ईरान थे ना भाई, ईरान सॉरी कुवैत, जो कुवैत थे वो कुवैत मेरे दोस्तों इराक ने ना जबरदस्ती कब्जा कर लिया था, कुवैत पर जबरदस्ती कब्जा कर लिया था। अब संयुक्त राष्ट्र संघ ने बहुत समझाया, सारे दुनिया के सारे देशों ने समझाया, अरे कुवैत, अरे इराक वालों तुम कुवैत पर जो आक्रमण किए हो ना वो बिल्कुल गलत है, तुम जल्दी से बाज आ जाओ, जल्दी से तुम साइड हो जाओ। इतना कहने का बावजूद भी नहीं सुना। फाइनली यूएनओ ने परमिशन दिया, जाओ और उसको भुजिया बना दो, उस देश को जाइए जल्दी से और भुजिया बनाइए ताकि सारे दुनिया के देश रोटी बना, रोटी में लगाकर खाएँगे। और मेरे दोस्तों यूएनओ ने जैसे परमिशन दिए, लगभग छह लाख, या याद नहीं आ रहा, छियासठ हज़ार, सॉरी, छियासठ हज़ार सैनिक के साथ अमेरिका इराक पर जाकर, समझ में आया क्या बोलना चाह रहे हैं, इराक पे जाकर भुजिया बनाना शुरू कर दिया। खाड़ी युद्ध कब समाप्त हुई थी? खाड़ी युद्ध याद रखिएगा मेरे दोस्तों, समाप्त हुई थी सत्रह फरवरी उन्नीस सौ, याद रखिएगा इक्यानवे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के विघटन के बाद अंतर्राष्ट्रीय पटल पर निम्नलिखित में से किस तरह की स्थिति उत्पन्न हो गई थी? तो बताएँगे सर, एक ध्रुवीय विश्व की शुरुआत हो गई थी, अमेरिका का वर्चस्व, अमेरिका का पूरा दबदबा आ गई थी भाई शीत युद्ध के बाद, संतुलन का खतरा हो गया था, सभी देश को डर लगने लगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर जो हमसे नेक्स्ट पूछा गया है, थोड़ा सा बताइए कि सोवियत संघ के युवा नीलो जॉन्स किसका प्रतीक मानते थे? तो बताएँगे सर आजादी का। किसका प्रतीक मानते थे मेरे शेर शेरनियों? आजादी का प्रतीक मानते थे सर। आते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो हमारा अगला क्वेश्चन पूछा गया है, जल्दी से बताइएगा अगर आप लोगों को पता है तो बताइए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कि भारत परमाणु अप्रसार संधि पर हस्तक्षेप क्यों नहीं करता है? आप सभी को पता है मेरे दोस्तों कि परमाणु बम का आविष्कार भारत ने उन्नीस में किया था। कौन? एपीजे अब्दुल कलाम, है ना भाई, जिसे दुनिया आज मिसाइल मैन के नाम से जानते हैं, जिसे आज दुनिया मिसाइल मैन के नाम से जानते हैं मेरे भाई। हम लोग भी जानते हैं, हमारे बच्चा भी होगा तो वो भी जानेंगे कि देश में अगर कोई शासक शख्स थे जिनको आज लोग मिसाइल मैन के नाम से जानते थे, है ना भाई। तो यहाँ पे क्वेश्चन आती है कि भारत परमाणु अपप्रसार संधि, परमाणु पर ना सिग्नेचर नहीं किए थे भाई, सभी देश लगभग लगभग कर ही दिए थे, लेकिन भारत सिग्नेचर नहीं की थी। क्यों पता है? क्योंकि वो इसे भेदभावपूर्ण मानते थे परमाणु को, क्योंकि वो परमाणु को क्या मानते थे? भेदभावपूर्ण पूर्ण मानते थे। क्वेश्चन नेक्स्ट है सर, किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया था? तो बताएँगे सर, ये जो विरोध करने वाले कैंडिडेट था ना मेरे दोस्त, सबसे पहले तो याद रखेंगे कि नाटो, नाटो का पूरा नाम होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ उनचास में। कब होती है? याद रखिएगा, नाटो की जो मुख्यालय है ब्रुसेल्स में है। कहाँ? ब्रुसेल, ब्रुसेल्स में। याद रखिएगा क्या है इसका? ब्रुसेल्स में मुख्यालय, इसका आपको याद रखिएगा मेरे भाई, ठीक है, हल्के पे नहीं लेना है। इसकी स्थापना होनी थी उन्नीस सौ उनचास में, इसका राजधानी सॉरी इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो ब्रुसेल्स में है, ठीक है। एक क्वेश्चन आता है कि इसमें नाटो, जब किस देश ने नाटो में अमेरिका के नेतृत्व का विरोध किया था, वो हमारा फ्रांस था भाई। कितना था? कौन था भाई? फ्रांस था। और आप सभी को बताते चलो मेरे दोस्तों, ये जो नाटो है ना, नाटो जब पूरी दुनिया में स्थिति समाप्त हो गई तो उस समय पूरी दुनिया में दो ही देश सामने आई थी, एक हमारा सोवियत संघ और एक हमारा अमेरिका, दो आई थी। तो अमेरिका ने ना मेरे दोस्त एक सैनिक गठन बनाया, सैनिक संगठन बनाया जिसका नाम था नाटो। अब इसी के देखा देखी में ना सोवियत संघ ने भी एक सैन्य संगठन बनाया जिसका नाम था वार्सा पैक्ट। ठीक है, इससे कोई याद रखिएगा, भूलना नहीं है भाई। आते हैं सर अगला क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पूछा गया, दादा दादा रे तोहनी से पूछल गेलो ना रे बाबा, पूछो कि अंतर्राष्ट्रीय पहल पर अमेरिका वर्चस्व कब माना जाता है? यानी पूरे दुनिया में अमेरिका का दबदबा था शीत युद्ध के बाद, तो कब माना जाता है भाई वो काल? तो बताएंगे उन्नीस सौ इक्यानवे से पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा अगर कोई पावरफुल था तो हमारा था अमेरिका। क्या था भाई? अमेरिका। ठीक है, ये तो मैं टेलर दे रहा हूं मेरे दोस्तों, ये तो मैं टेलर दे रहा हूं। पूरा मूवी देखना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से जल्दी से Missile Classes के ऐप को डाउनलोड करके इस कोर्स को आप लोग एनी हाउ ज्वाइन कर लीजिएगा। क्या करना है, इस कोर्स को आप लोग एनी हाउ किसी भी हाल में ज्वाइन कर लीजिए, चाहे कितना भी बड़ा ट्यूशन कोचिंग किसी भी जगह पे आप क्यों ना पढ़ रहे हो, इस कोर्स को आप लोग एनी हाउ ज्वाइन कर लीजिएगा। क्योंकि मेरे दोस्तों इस कोर्स के माध्यम से सुबह और शाम दोनों टाइम पे आप लोगों को ऑनलाइन क्लास दिए जा रहे हैं, जहां पे आप लोगों को फाइनल एग्जाम के अकॉर्डिंग सेलेक्टेड क्वेश्चन प्रोवाइड किया जा रहा है। क्लास के साथ साथ आप लोगों को नोट्स भी दिया जा रहा है, पीवाईक्यू भी करवाए जा रहे हैं। 2016 से लेकर 2024 तक जितना क्वेश्चन करवाया गया है सारा क्वेश्चन भी करवाया जा रहा है। तो फिर लेट किस बात की, जाएं ज्वाइन कीजिए और आनंद लीजिए ऑनलाइन क्लास का। ठीक है, आते हैं सर क्वेश्चन नंबर 15 पे। भारत को कब से परमाणु शक्ति संपन्न देश के श्रेणी में शामिल किया गया? तो बताएंगे सर 2008। लेकिन भारत ने परीक्षण किया था कब परमाणु का? उन्नीस सौ अंठानवे। कहां पे? राजस्थान के पोखरण जिले में। पोख पोखरण जिले में। कहां पे रे भाई? पोखरण जिले में। याद रखेंगे इसको भी, राजस्थान के कहां? पोखरण जिले में। ठीक है, आते हैं सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे कि अमेरिका ने आंशिक परमाणु परीक्षण साधा पर कब हस्तक्षेप किए थे? तो बताएंगे सर उन्नीस सौ चौसठ में। कब किया था भाई? उन्नीस सौ चौसठ इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। विश्व को इंटरनेट की सुविधा किस राज्य की देन है? अच्छा बताइए मेरे दोस्तों, उस जमाने में ना देश को ना राज्य कहा जाता है। एक जमाना था जब आज हम लोग जिसको देश कहते हैं ना उसको राज्य कहा जाता था, राज्य को कहा जाता था प्रांत। ठीक है, तो विश्व का वो कौन सा देश है जहां हम लोगों को आज इंटरनेट दिया है, जो आज हम आपसे जुड़े हुए हैं ना, ये अमेरिका का देन है भाई। क्या बात है, ये अमेरिका का देन है। किसका भाई? अमेरिका की देन है। ठीक है, चलिए, तोहनी के अगर अच्छा लागो हो ना, तोहनी अगर बेस तरीके से बुझल पा रही हमर बतवा, तो तोहनी कमेंट में जरूर बताबी। तोहनी के जैसन लागो रहे हमर दादा हमर दीदी, तोहनी के जैसन बुझा हो तोहनी कमेंट जरूर करिए, ताकि हमरा पता चलतो ना कि हम तोहनी के बताए हो तो तोहनी के समझ में आबो हो या नहीं। ठीक हो, चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं सर 19। भारत में परमाणु कार्यक्रमों का मुख्य उद्देश्य क्या बतलाया जाता है? तो भारत ने परमाणु परीक्षण किस लिए किया था? एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा था मेरे दोस्त, क्या कहा था पता है? कि हम किसी देश को हमला करने के लिए नहीं, हम अपने देश की रक्षा करने के लिए परमाणु का बम का आविष्कार कर रहा हूं। मतलब आविष्कार नहीं, परीक्षण कर रहे हैं। हम अपने देश को सेफ्टी प्रदान करने के लिए, हम अपने देश को रक्षा करने के लिए परमाणु बम का बनाया जा रहा है, बनाया हूं। ठीक है, कोई युद्ध करेंगे तो हम भी युद्ध कर देंगे, हम आगे से युद्ध करने नहीं जाएंगे। कौन कहा था? एपीजे अब्दुल कलाम ने। तो याद रखिएगा, अपनी ऊर्जा आवश्यकता को पूरा करना। ऑप्शन नंबर हमारा डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
आते हैं सर क्वेश्चन नंबर जो हमारा ट्वेंटी वन है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में, जैसे भारत में कितना राज्य है भाई? टोटल 28 राज्य है। इसी तरह से हम सभी से पूछा गया कि अमेरिका में कुल कितना राज्य है, तो अमेरिका में कुल 50 राज्य है भाई। कितना है अमेरिका में कुल कितना राज्य है? 50 राज्य है। टोटल कितना है भाई अमेरिका में टोटल कितना राज्य है? तो बताएंगे सर 50 राज्य शामिल है। आते हैं सर क्वेश्चन नंबर 22, किस वर्ष में पश्चिमी नाटो ने राष्ट्रों ने नाटो की स्थापना की थी? नॉर्थ अटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन। मैंने अभी जस्ट बताया मेरे दोस्तों, नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स में है और इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ उनचास में। कब होता है मेरे भाई? उन्नीस सौ उनचास इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है, 2003 में अमेरिका ने किस देश पर आक्रमण किया? 2003 में अमेरिका ने किस देश पर आक्रमण किया? बताओ रे बहन और हमर भाई, बताए सर इराक। ककरा कहले? इराक। अगला क्वेश्चन तोहनी से पूछल गलो, तोहनी से कहो 2020 के अमेरिकी राष्ट्रपति के चुनाव में डेमोक्रेटिक पार्टी के प्रतिनिधित्व कौन थे? तो बताएंगे सर याद रखिएगा Biden, George Biden. Option number हमारा बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आते हैं सर अगला क्वेश्चन में, संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? संयुक्त राज्य अमेरिका का आखिर प्रथम राष्ट्रपति कौन थे भाई? याद रखिएगा, जैसे भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? अब्दुल <laughs> सब कोई बोलता है ना भाई, क्या बोलते हैं पता है? अ, मिसाइल मैन एपीजे अब्दुल कलाम। नहीं, एपीजे अब्दुल कलाम शिक्षा मंत्री नहीं है, अबुल कलाम आजाद। नाम याद रखिएगा, अबुल कलाम आजाद भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। अब्दुल कलाम आजाद नॉट अबुल कलाम आजाद, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं सर 26 पे, भारत, सॉरी अमेरिका के किस राष्ट्रपति को शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो बताएंगे सर जॉर्ज बुश। किसको? George Bush. जॉर्ज बुश बहुत ही शांत व्यक्ति थे, इसी कारण से इसको शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे दौड़ते हैं सर, संयुक्त राज्य अमेरिका में कुल कितने राज्य हैं? अभी मैंने जस्ट बताया 50 गो राज्य है। कितना भाई? 50 इसका राइट आंसर हो जाएगी। निम्नलिखित में से कौन सा एक देश नाटो का सदस्य है? याद रखिएगा नाटो का सदस्य देश जो है मेरे भाई वो है हमारा कौन? ब्रिटेन। कौन है भाई? ब्रिटेन, ठीक है। चलिए सर, आशा करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो नेक्स्ट पार्ट अगर आप लोग देखना चाहते हैं पार्ट नंबर 3, तो जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करना भूलिए। मैं कमेंट सेक्शन का आप लोगों का वोट वेट बहुत जबरदस्त करता हूं, तो लेट ना करें, जल्दी से कमेंट कीजिए। मिलते हैं इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो।